सी रिक्वेस्ट हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री मिस्टर मोदी जी के लिए। सर, आप क्यों 24 घंटे तीन सौ पैंसठ दिन काम करते हो और करते जा रहे हैं? ये देश आपको डिज़र्व नहीं करता है मोदी जी। यहाँ पे हमारे खून में करप्शन जमता है, यहाँ पे सब चीज़ बिकाऊ है। हर आदमी सोचता है मेरा क्या, मेरा क्या, आज तो कर लें, कल देखा जाएगा, देश का क्या। उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हमारे देश की क्या वैल्यू है बाहर, किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सबको अपनी ही पड़ी है। हर आपने हर गरीब के घर बिजली पहुंचाई, उनको इंश्योरेंस दिया, फसल बीमा योजना दिया, पता नहीं हर चीज़ उनके बैंक अकाउंट खोले। लेकिन मैं आपको बताऊं, इनके वोट भी यूं ही बिक सकते हैं। यूं एक मिनट एक दारू की बोतल में वोट बिकता है, थोड़े से चंद पैसे दिए, जातियों में वोट बिकता है। आप किसके लिए काम कर रहे हैं? उन्हें कोई परवाह नहीं है, किसी को कोई परवाह नहीं है। ये मिडिल क्लास जो पाँच रुपए दस रुपए पेट्रोल के भाव बढ़ जाने पे वोट खींच लेता है, ये वही मिडिल क्लास है जो बॉलीवुड में चार सौ करोड़ रुपए मूवीज़ पे खर्च करता है, जो पॉपकॉर्न पे दो हज़ार रुपए एक बार ही जाके दे देता है। इन इन लोगों के लिए क्या करना? इनको प्रॉब्लम ये है कि इनको टैक्स देना पड़ेगा। हमारे देश में सबको फ्री चाहिए, सब कुछ मुफ्त। आज आप अनाउंस कर दो सबको सब कुछ मुफ्त है, देखो आपको एक भी वोट ना मिले तो मैं मान सकती हूँ। सबको चाहिए, यहाँ पे किसानों को चाहिए कि उनका कर्जा मुफ्त माफ़ कर दिया जाए, उनको इंश्योरेंस इन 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 सब चीज़ों से कोई मतलब नहीं है। उनको चाहिए कि बस हमें सब कुछ फ्री मिले। यहाँ ज़मीर बिकता है, यहाँ इंसाफ बिकता है। एक एक इनोसेंट आदमी पाँच साल तक जेल में रहता है, उसके ऊपर टॉर्चर किया जाता है, लेकिन उसे बेल नहीं मिलती। लेकिन वहीं एक पॉलिटिशियन जाता है जिसके ऊपर करोड़ों रुपए का प्रूफ भी होता है, उसको पाँच मिनट भी नहीं, पाँच मिनट से भी कम में बेल मिल जाती है, डेट के ऊपर डेट मिल जाती है। यहाँ ज़मीर बिकता है, कौड़ियों के भाव बिकता है। यहाँ पे सिर्फ देशभक्ति उसी दिन जागती है जब पंद्रह अगस्त होता है, वो भी इसलिए क्योंकि फ्रीडम जो है ना हमें फ्री में मिला था, हम लोगों के लिए तो फ्री में ही मिला था, जिन्होंने स्ट्रगल किया अलग बात है। तो मैं कहूँगी मोदी जी, आप अब बाकी का जो टर्म है उसमें एंजॉय करिए, अपने परिवार का ध्यान रखिए, उनको भी बड़े बंगलोज में रहने दीजिए जैसे अब हो रहा है। Please Modi ji, we don't deserve you.